खराब करने की कोशिश कर रहे हैं।
इससे हमारे स्पोर्ट्स एडिटर समीप राजगुरु जुड़ गए हमारे साथ। समीप, पहले तो अभी जो खबर आई कि vinesh phogat ठीक नहीं, उनकी तबीयत ठीक नहीं, हॉस्पिटल ले जाना पड़ा, कोई अपडेट आपके पास हो तो?
बिल्कुल बिल्कुल बता रहे हैं, हॉस्पिटल लेके गए हैं। और दो तीन चीज़ें मैं लगातार जो बात कर रहा हूँ, जो ऑफिशियल से बात कर रहा हूँ कि जो मेंटल स्टेट है इस वक्त विनेश का, वो भी बहुत ही ज़्यादा जो कहते हैं ना ख़राब है इस समय, क्योंकि बहुत ज़्यादा दुख में है, बहुत ज़्यादा निराश है। <coughs> तो उनके साथ पूरी टीम उनके साथ भी खड़ी हुई है कि, कि किसी तरह से जो है उनको मनाया जाए, उनको, उनको थोड़ा सा उनको ढांढस दिया जाए कि भाई हो गया है, कोई बात नहीं, we can make a comeback. उस तरीके से पूरी टीम उनके साथ खड़ी हुई है, पूरी टीम उनके साथ लगी हुई है, क्योंकि डिहाइड्रेशन हुआ है, उनको बता रहे हैं कि डिहाइड्रेशन हुआ है। अब ये खबरें आ रही हैं डिहाइड्रेशन, ये सोर्सेज के जरिए खबरें आ रही हैं और उनको हॉस्पिटल लेके जाया गया है। और ये भी हो सकता है कि इस खबर को सुन के उनको एक होता है ना जैसे मेंटली वो आप बेहोश हो जाते हो, दुख के मारे आप, आप इतने सैड हो जाते हो कि आप, आप खड़े नहीं हो पाते हो, तो उस तरीके की भी चीज़ें हो सकती हैं। और लेकिन ये डिहाइड्रेशन तो हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि आप लगातार वजन कम कर रहे हो, लगातार आप कोशिश कर रहे हो, डेढ़ दो किलो आप लगातार अप रहते हो, और ऐसे में आप कोशिश करते हो कि आप जो है अपने वेट कैटेगरी में आ जाएं। ये बहुत टफ है विनेश के लिए। मैं सुबह भी ये बता रहा था प्राची को कि आप तिरपन किलो में खेलते थे और लगातार आपके डेढ़ दो किलो बढ़े हुए थे। और बता रहे हैं कि अभी मेरी कोच से सोर्सेज के थ्रू बात हुई है, कोच बता रहे हैं कि वीरेंद्र दहिया जो इनके कोच हैं, टीम के कोच हैं और इनके हंगेरियन कोच हैं जो पर्सनल कोच, वो बाहर रहते हैं, वो प्रैक्टिस कराते हैं। मुझे उन सबसे भी मिलना है, मुझे समझ में नहीं आ रहा क्यों कि क्यों आ, कैसे ये फेलियर हुआ है। आप सबको बताएं कि 50 केजी कैटेगरी में विनेश खेलती हैं, ये फेलियर एक कलेक्टिव फेलियर है, ये सिर्फ विनेश की फेलियर नहीं है। देश को तो सैड होना या दुख होना, देश के लिए झटका होना, ये सब बातें तो है ही है, लेकिन एक इतनी बड़ी support staff, doctor, physio, team coach, personal coach, खुद विनेश का ये दूसरा तीसरा olympics, तो ऐसे में आप कैसे ऐसा एक, एक फेलियर हो सकता है कि आप 100 ग्राम ऊपर चले गए।
Exactly.
और पूरी रात बता रहे हैं विनेश सोई भी नहीं है, डिहाइड्रेशन तो होना ही था, पूरी रात जॉगिंग की है, स्किपिंग की है, साइकिलिंग की है, और वो भी विंटर क्लोथ्स पहन के, आप आप स्वेटर और मंकी कैप और पूरे ग्लव्स, दस्ताने पहनकर, जिससे कि वाटर लॉस हो जाए। हमने देखा था सुशील कुमार ने भी कुछ ऐसा ही किया था 66 कैटेगरी में आने के लिए, वो 68, 69 के आसपास रहते थे, वो उनका वजन 70 किलो होता था, उन्होंने वजन कम किया था लंदन olympics में और फाइनल में आते आते उनको डिहाइड्रेशन हो गया था और जापानीज जो रेसलर था उनके खिलाफ वो खड़े नहीं हो पाए थे क्योंकि उनको इतनी ज्यादा वीकनेस हो गई थी।
जी समीप, हमारे साथ महावीर फोगाट साहब भी जुड़े हैं इस वक्त, चाचा हैं vinesh phogat के, मैं उनके पास जाऊं। सर बहुत स्वागत आपका। आ, मैं एक चीज लेकिन जानना चाह रहा था समीप से पहले, मैं उसके बाद आ रहा हूं सर, एक दस आपके साथ तीस सेकंड में। क्या कोई गुंजाइश अभी है, कोई अपील, कोई दलील, कुछ चलेगा या मामला खत्म है यहां पर? समीप।
जी नहीं नहीं, अब तो अब तो मामला खत्म है। जो मेरी आईओए से बात हुई है उनको बता रहे हैं कि हम प्रोटेस्ट लॉन्च करेंगे, लेकिन प्रोटेस्ट का कोई यहाँ पर वो नहीं है, सिस्टम नहीं है कोई कोई यहाँ पर पूरी तरीके से एक बार जब हो गया सुबह आप वेट का जो कैटेगरी वे, वेइंग में आप डिस्क्वालीफाई हो गए तो हो गए, अब कोई कमबैक नहीं है। उनका सिल्वर मेडल और वो जो सिल्वर मेडल था वही बीच से हट जाएगा, गोल्ड और ब्रॉन्ज होगा, कमबैक यहाँ पर नहीं हो सकता है।
हम्म। ये बहुत बहुत निराशा की बात है, बहुत निराशा की बात है।
ये आईओए की तरफ से प्रोटेस्ट लॉन्च करेंगे, लेकिन कुछ होने वाला नहीं है, नहीं आएंगे आप, डिस्क्वालीफाई।
समीप, आप थोड़ी देर रहिए हमारे साथ, मैं महावीर जी के पास जा रहा हूं। सर, आपने तो सारी कुश्ती दे दी, आ, सारी जिंदगी दे दी कुश्ती को, आपने इतने बड़े बड़े खिलाड़ी तैयार किए। अब ये जो हुआ है, आप आ, आ, आप क्या समझ पाए, कैसे मुमकिन हुआ, हुआ होगा ये, कैसे हुआ होगा ये? महावीर जी?
हेलो, हाँ जी।
जी जी।
अब तो जो नामुमकिन है, जो, जो क्यों जो वहाँ के जो जो अध्यक्ष हैं, जो फेडरेशन के जो जो देश में फेडरेशन है फिलहाल जो कुश्ती करवा रखी सिर्फ वही जो है इसके में कर, बदलाव कर सकते हैं, कुछ करे तो, और बाकी कुछ होने का मुझे चांस लगता नहीं।
जी सर, ये तो परिवार के लिए तो बहुत बड़ी निराशा होगी। विनेश खुद बहुत सदमे में बताई जा रही हैं।
हाँ बिल्कुल, मैंने तो जो आपके चैनल के माध्यम पता लगा वो बेहोश हो गई, अस्पताल में गई है।
हाँ जी, हाँ जी जी, हम सब उम्मीद करते हैं वो ठीक हो जाएं जल्द से जल्द। बहुत बड़ा झटका होगा उनके लिए भी। अच्छा देखिए, कुछ तस्वीरें भी आई हैं, महावीर जी आपसे बात कर रहा हूं तो विनेश की कुछ तस्वीरें आई हैं, वो भी हम लोग चैनल पर इस वक्त चला रहे हैं। आ, रात में, क्योंकि ये वहाँ के वहाँ ये सिलसिला तो वहाँ की रात से शुरू हो गया था पेरिस की, और उनको जब पता लगा होगा तो तभी से जो है पूरे दल के अंदर बड़ी निराशा थी। इतनी उम्मीद क्योंकि लोग कर रहे थे, गोल्ड की सबसे प्रबल दावेदार वो माने जा रही थी। महावीर जी
बिल्कुल, जो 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 फर्स्ट राउंड निकाला था जापान की जो लड़की थी उसको हराया था, तो ये गोल्ड मेडल की दावेदार थी, तो पूरी आस उम्मीद थी सारे देश को थी। लेकिन सुबह जो ये समाचार मिला उसके बाद में जो है सारा देश निराश है, सारे देश को इस चीज़ का सदमा लगा है, सिर्फ मेरे को नहीं सारे देश को लगा है।
तो कल रात से अभी तक क्या विनेश की परिवार में किसी से बात हुई, आपकी जानकारी में है क्या?
नहीं तो मैं परिवार का हूँ बस, मैं यहाँ तो जो ना मेरे इसकी मम्मी है और जो बॉडी है हमारे बस।
जी अब आप लोगों के लिए भी अभी जैसी खबर आप बता रहे हैं कि TV से ही पता चल रहा है कि विनेश की तबीयत खराब है, तो आप लोग सब ध्यान रखिए। मैं महावीर जी बहुत धन्यवाद करता हूं, आपने ऐसे मौके पर भी हमको समय दिया थोड़ा।
वजन वाला थोड़ा पूछना चाहिए कि क्योंकि खुद महावीर जी कोच हैं, तो कैसे वजन घटा?
जी,
चलो अब तो चलो।
इस वक्त आप देखिए और तस्वीरें जो है जो आई हैं उनकी, विनेश की जो कुछ तस्वीरें वहां से रात की तस्वीरें बताई जा रही हैं, शायद सोशल मीडिया पर जो है उन्होंने तस्वीरें डाली होंगी, वो तस्वीर इस वक्त आप देख रहे हैं। लेकिन अभी फिलहाल तो उनको हॉस्पिटल ले जाया गया है, जानकारी ये आई है। आईएनएस जो न्यूज़ एजेंसी है उसने ये तस्वीरें शेयर की हैं। समीप आपको बार बार ये बता रहे थे कि कोई बड़ा काम नहीं होता किसी एथलीट के लिए 100 ग्राम मैनेज करना, लेकिन ये कैसे हुआ, उनके सपोर्ट स्टाफ के मौजूद रहते हुए ये सब कैसे हो गया, ये सबसे बड़ा सवाल है।
नहीं
इसमें इसमें भी वो एक्सरसाइज करती हुई दिखाई दे रही है इन तस्वीरों में।
समीप भी कह रहे थे कि ये कलेक्टिव फेल्योर है, ये किसी एक व्यक्ति का नहीं, ये कलेक्टिव फेल्योर है और फेल्योर है।
बिल्कुल सही।
ये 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 चीजें अगर आपने भी बताया और हम लोग भी इतनी तो कल्पना करते ही हैं कि अगर ये टेस्ट ही है वजन का तो उसके पहले वजन तो होना चाहिए था, हुआ कि नहीं हुआ तो वहां जाके कैसे 100 ग्राम बढ़ा होगा? ये तो ये तो सामान्यतः गले नहीं उतरने वाली बात है। और कोई साजिश तो खैर ये तो हमारे नेता और बाकी लोग कर रहे हैं, देश का कोई विवेकशील व्यक्ति नहीं मान सकता है कि वहां भारत के खिलाफ कोई ऐसी साजिश हो गई हो कि इसका 100 किलो वजन बढ़ा दो, और हम, हम इतने कमजोर देश भी नहीं है आज के समय कि इस तरह से हमारे विरुद्ध साजिश और षड्यंत्र हो जाए। ये फेलियर है तो कैसे हुआ है, लेकिन इसमें संभावना, जैसे उनके चाचा ने भी बताया कि अब तो संभावना नहीं है, तो अब देश को यह मन बनाना पड़ेगा कि हम इस बार चूक गए हैं।
हम्म हम्म
एक चैंपियन जिसमें पूरी संभावना थी, जिसने अपने प्रदर्शन से प्रदर्शित किया था कि हम गोल्ड लेके आने, मैं गोल्ड लेके आने वाली हूं, अगर इससे बची है तो फिर देश को इसके अनुसार मन बनाना चाहिए।
जी, इसमें भी तस्वीर में भी देखिए, मतलब नहीं, काफी परेशान बताई जा रही हैं, मतलब रात भर जो है, क्योंकि जब उन्हें पता लगा होगा उसके बाद आप खिलाड़ी कर क्या सकता है, जैसे आप
हाँ, कर रही है। हाँ।
देखिए सर, टीम इतनी बड़ी होती है, कोच होता है, सपोर्टिंग स्टाफ होता है, फिजियो होता है, साइकोलॉजिस्ट साथ में होता है और सब साथ में रहते हैं।
फैसला हो गया जब एक बार।
सबको पता होता है कि ये 50 किलोग्राम के वजन में है, इसका वेट 53 से ये 50 में आई है, इसका वेट एकदम बाउंड्री पे है, किसी भी क्षण इसका वेट बढ़ सकता है। तो मुझे लग रहा है इसका बहुत ज़्यादा प्रिकॉशन और केयर लेना चाहिए था उसके खान पान को लेकर, उसके वेट के पहले कितना पानी पिया नहीं पिया। 100 ग्राम वजन तो इतना हल्का होता है मतलब कि जरा सी स्थिति में कम हो जाता। तो कैसे मतलब ये ध्यान नहीं दिया, जब पता था कि चार घंटे पहले मालूम था कि आपकी टेस्ट होने वाली है, तो क्या पहले उन्होंने अपना खुद का टेस्ट करके देखा क्या कि वो 50 ग्राम में है?
हम्म
इनके पास खुद की मशीन्स भी होती है टेस्ट करने के लिए जब ये फाइनल टेस्ट करने जाते हैं, तो वहाँ क्या इनका वजन कम था और वहाँ जाकर वजन बढ़ गया क्या उतनी देरी के अंदर, या वहाँ उन्होंने उसको लापरवाही से लिया। मुझे लगता है सारे एंगल से जाँच होना चाहिए और निश्चित रूप से ओलंपिक एसोसिएशन जो है उसको बहुत गंभीरता से लेना चाहिए और ये कोच के पूरी टीम की जिम्मेदारी है। हालांकि विनेश ने पूरी कोशिश की होगी उसका वेट अंडर कंट्रोल रहे, लेकिन ध्यान तो कोच रखता है ना कि आप क्या खा रहे हो, आप क्या पी रहे हो, आपकी वो वेट जब वेट करवाने जा रहे हो तो अब आपकी स्थिति कैसी है, क्या वाकई वेट कभी बढ़ सकता है कि आपका सौ ग्राम।
हम्म
तो इतना बड़ा इवेंट है, चार साल में एक बार होता है, जीवन में आपके पास ये दूसरा मौका नहीं आने वाला है, उसमें इस तरह की लापरवाही होना या इस तरीके से मिस मैनेजमेंट होना या इस तरीके से इंडियन इनके जो सपोर्टिंग स्टाफ है या जो कोच है उसका इसको इतने लापरवाही से लेना, मुझे लग रहा है ये बहुत दुखद है। इसको बहुत गंभीरता से लेना चाहिए कि 100 ग्राम वजन उसका जो वहां पर ज्यादा निकला है, मुझे लग रहा है इसमें कहीं ना कहीं टीम मैनेजमेंट की लापरवाही है। अब जांच होगी, कमेटी जांच के आदेश देगी, जांच होगी, कागजी खानापूर्ति होगी, लेकिन आज हमने एक गोल्ड खोया है। हालांकि वो खुद कोहिनूर का हीरा है, लेकिन आज हमने आज एक गोल्ड खोया है।
अब देखिए तस्वीर पता नहीं चल रहा, वो मतलब हताशा में ऐसे ऐसे हैं।
जब जब पीटी उषा, सुनिए, पीटी उषा सौ एक सौ सौ मीटर रेस में दौड़ रही थी लॉस एंजल्स में, तो उस समय इतना टीवी नहीं था।
एक एक छोटी सी बात,
क्या हुआ कि वो ऐसे मुड़ गई देखने के लिए, उसने बोला कि पीछे एक सेकंड के सोलहवें भाग से, एक सेकंड के सोलहवें भाग से वो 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 स्वर्ण से चूक गई थी, केवल इतना करने से।
फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, हाँ बिल्कुल, सोलहवें भाग से रह गई थी।
तो ये ये खेल जो है, ये खेल में आप सेकंड में के सोलहवें भाग से अगर चूकते हैं तो सौ ग्राम उसमें तो देखा जाए तो थोड़ा ज्यादा ही होता है, फिर भी इसका मतलब देखिए एक जो।
और और एक एक जरूरी बात, यही टीम है, यही कोच हैं, यही सपोर्ट स्टाफ है, यही मैनेजमेंट है जिसने विनेश को यहाँ लाकर खड़ा कर दिया।
हाँ बोलिए बोलिए।